दोस्तों आज हम आप सभी को भारत में इस्तितेक ऐसे मंदिर के बारे में जानकारी देंगे जहां कोई मूर्ती नहीं है बलकि धर्ती के गर्ब से निकल रही नौ ज्वालाओं की पूजा होती है दोस्तों इन ज्वालाओं के उपर बैग्यानकों ने कई बार सोध किये कि यह ज्वाला बिना तेल बाती घी के सदियों से कैसे जल रही है पर सोध का नतीजा कुछ भी हात नहीं लगा यहां तक इन ज्वालाओं को कई बार आक्रमण कारियों ने बुझाने का प्रयास किया यहां तक कि इस पर पानी की धाराओं को भी डाला गया लेकिन इन ज्वालाओं को कोई बुझा नहीं पाया नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप हिमाचल मंदिर दर्शन सरंखला की नई वीडियो में दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सस्क्राइब करें और बेल आइकन जरूर प्रेस करें जिससे हमारी आने वाली वीडियो आप तक पहुँचती रहे तो चलिए दोस्तों वीडियो की सुरुआत कर लेते हैं दोस्तों हम बात कर रहे हैं ज्वाला देवी मंदिर हिमाचल प्रदेश की ज्वाला देवी मंदिर भारत के 51 सक्ति पीठों में से एक है और ज्वाला जी मंदिर भारत में अत्यधिक पूजे जाने वाले सक्ति मंदिरों में से एक है यह वह मंदिर है जहां ज्वाला देवी कोई मूर्ती के रूप में नहीं बलकि पवित्र ज्वाला के रूप में इनकी पूजा होती है यह कांगणा घाटी की सिवालिक स्रेणी की गोद में इस्तित है जिसे काली धर कहा जाता है ऐसा माना जाता है कि यह पांड़ों द्वारा निर्मित पहला मंदिर है, जुवाला जी हिमाचल प्रदेष के कांगडा जिले के जुवाला मुखी में स्थित प्रकास की देवी को समर्पित एक देवी मंदिर है बात करें मंदिर के इतिहास के बारे में तो सिव पूराण के अनुसार यह मंदिर 51 सक्ति पीठों में से एक है और जब भगवान विश्णु ने अपने सुदर्सन चक्र का उपयोग करते हुए सती के सरीर को 51 भागों में विभाजित किया था ये उन 51 भागों में से एक है जि मालय की पहाड़ी की धवलाधार स्रेंडी पर गृत थी लेकिन वह बहुत मेनहत के बाद भी उस अस्थान की पहचान नहीं कर सके और उसके बाद उन्होंने कांगडा के नगर कोट में देवी सती का मंदिर बनवाया जब कुछ वरसों के बाद कुछ लोगों ने राजा को स संतों को पंडित स्रीधर एवं पंडित कमलापती को मंदिर की पूजा में करने के लिए रख दिया और ऐसा माना जाता है कि आज इस मंदिर के पूजारी इन दो संतों के वनसज हैं यह भी माना जाता है कि महाभारत काल में पांड़ों ने उस अस्थान पर पूजा की थी औ वह गाय का पीछा करता है और उसने देखा कि एक लड़की जंगल से बाहर आ रही है जिसने गाय का दूद पी लिया और फिर प्रकास में गायव हो गई चरवाहर राजा के पास गया और उसे सारी कहानी सुनाई राजा इस कथा से सतरक थे कि सती की जीव इस छेतर में गरी थी राजा ने बीना किसी देरी के उस पवित्र अस्थान को खोजनी की कोशिस की फिर कुछ साल बाद चरवाहर राजा के पास आया और राजा से बोला कि उ पुजा में सामिल होने की विवस्था की। ऐसा माना जाता है कि पांड़ों ने बाद में आकर इस मंदिर का पुनर निर्माड किया। राजा भूमी चंद्र ने सबसे पहले मंदिर का निर्माड करवाया था। इस मंदिर से मुगल आकरमणकारी अकबर की एक कहानी भी जुड़ी है। कहा जाता है कि अकबर ने मंदिर में जलती ज्वाला को बुझाने का बहुत प्रयास किया। जिसमें अकबर ने एक बार जोती पर लोहे की मोटी परस से लेप करके और यहां तक कि उसने पूरी एक पानी की नहर खुदबा दिया था ज्वाला को बुझाने के लिए। लेकिन आग की लप्टों ने इन सभी प्रयासों को आग लगा दी। अकबर ने तब मंदिर पर एक सुनहरा च्छत्र भेंट किया। हाला कि देवी माता ने उसकी भेंट सिवार नहीं किया। और उस सोने के च्छत्र को एक ऐसे धातु में बदल दिया जो अभी भी दुनिय के लिए अग्यात है। उसके बाद जब अंग्रेजी हुकूमत आई उन लोगों ने भी बहुत कुप्रयास किये ज्वाला को बुझाने की लेकिन उन्हें भी सफलता हांत नहीं लगी। दोस्तों आज अपनी आध्यात्मिक और भौतिक इच्छा को पूरी करने के लिए हज सारों तीर्थियात्री साल भर इस मंद्र में आते हैं। दोस्तों जॅला देवी मंदिर में सदियों से नौ जौला प्रकर्तिक रूप से जल रही है इन्हें जलाने के लिए किसी तेल या बाती का इस्तमाल नहीं किया गया है। ज्वाला देवी में एक और चमतकार देखनों को मिलता है जो मंदिर के पास एक गोरख डिब्बी है और यहां एक कुंड में पानी उबलता हुआ नजर आता है लेकिन जब आप इसमें हाट वोएंगे तो आपको ठंड़क का एहसास होगा दोस्तों ज्वाला देवी मंदिर में देवी की आध्यात्मिक लव को नौ विभिन तरीकों से दिखा जा सकता है आग की लप्टें कभी कभी कम या ज़्यादा होती रहती हैं ऐसा माना जाता है कि नौ दुर्गा चौदा भूवनों की निर्माता है जिनके सेवक सत्वा जोती हैं और दूसरी और बिर्योधियों का संघार करने वाली चंडी देवी की ज्वाला है हमारे सभी दुखों को नश्ट करने वाली लव हिंगलजा भवानी से आती है पांचमी ज्वाला है बिख्ण वाष्णी जो सभी दुखों को नास करती है धन और सफलता की दाता मह और सभी सूखों की दाता भी स्कुंड में मौजूद हैं। दोस्तों बात करते हैं मंदिर में मनाये जाने वाले त्यवारों के बारे में तो जुआला मुखी मेला साल में दो बार चैत्र और अस्विन की नौरात्री में आयुज़ित किया जाता है। भक्त ज्वाला कुंड के चक्कन लगाते हैं जिसमें आध्यात्मिक अगनी जलती है, गोरक पंथी नाथों का केंद्र गोरक डिब्बी है, लोक निर्त्य धुन नाटक, खेल कूद मेले के कुछ महत पूर्ण परटक आकरशन है, कांगडा में ज्वाला मुखी मंदिर विसाल म मेले का स्थान बन जाता है, अब बात करें मंदिर की आर्खिटर की तो मंदिर की सनरत्ना सोने के गुंबत के साथ आधुनिक है, और इसमें चादी की प्लेटों का एक आश्चर जनक दरवाजा है, मुख मंदिर के सामने पीतल की एक बड़ी घंटी है, जिसे नेपाल के रा अतन पूर्ण सथान हैं, जिनमें नादाओं बारा किलो میटर की दोरी पर 50 तीर्थ और महा काले स्वर, नादाओं से खोकर 9 km और 28 km की दोरी पर, और हरीपूर 45 की दोरी पर, मानगढ 37 क की दोरी पर, और साथ ही यहाँ पर माता तारा देवी मंदिर, माता अश्ट बुजा मंदिर, स्री रगुनाजी मंदिर, नागनी माता मंदिर, अरजुन नागा मंदिर, चौमुखा मंदिर, बगला मुखी मंदिर, आदी मंदिर इस्थित है जहां आप घूमने जा सकते हैं। दोस्तों मंदिर के पास और सहर के बिभिन अस्थानों पर रोगों के लिए आराम गरह बनाए गए हैं, कई जगों पर पार्किंग सेंटर की सुबधा भी उपलब्ध है, मंदिर के ट्रश्ट द्वारा बनाए गए यात्री निवास में सस्ते आवास वा भोजन मिलता है, पान या आप हवाई मार्क से आना चाते हैं, तो जवाला जी मंदिर जाने के लिए नद्दी की हवाई अड़ा गगल एयरपोर्ट है, जो की जवाला जी से 46 किलो मिटर की दूरी परिस्थित है, यहां से मंदिर तक जाने के लिए कार वा बस सुबधा उपलब्ध है, और रेल मा स्टेशन आ सकते हैं, जो जवाला मुखी मंदिर से 20 किलो मिटर की दूरी पर है, और यदि आप सडक मार्क से आना चाहते हैं, तो पठान कोड, दिल्ली, सिमला, आदी प्रमुक सहरों से जवाला मुखी मंदिर तक जाने के लिए बस वा कार सुबधा उपलब्ध है, इसके अलामा यात्री अपने निजी वाहनों वाहिमाचल प्रदेश टूरिजम विभाग की बस के द्वारा भी वहां तक पहुंच सकते हैं, तो दोस्तों यह रही जवाला देवी मंदिर की संपूर जानकारी, दोस्तों आप भी इस चमतकारी मंदिर के दर्सन करने जरूर जाएं और यदि वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे अपने दोस्तों में सेयर करें और कमेंट बॉक्स में जै मातादी जरूर लिखें, ठीक है दोस्तों इस वीडियो में बस इतना ही मिलते हैं फिर किसी नई वीडियो में तब तक के लिए जै माजवाला देवी झाल